अस्सलाम वालेकुम all the students and viewers, आपको welcome करते हैं Supreme Coaching चैनल पे। आज Organic chemistry का चैप्टर नंबर फर्स्ट है, इंटर chemistry का चैप्टर सेकंड है, related to the sindh text। कुछ स्टूडेंट्स का ऑब्जेक्शन था कि सर हमें बुक स्टडी करके समझाया जाए। आज हम कोशिश करेंगे कि बुक स्टडी करके उसको जो भी क्वेश्चन हो वो साइड पे सॉल्व कर लें। तो चलते हैं लेक्चर की तरफ, introduction to the organic chemistry। यहाँ पे देखें मैंने हाईलाइट किया है study of properties and structure of compounds which contains carbon hydrogen bonds. Means यहाँ पे क्या है कि कोई भी कंपाउंड जिसमें कार्बन्स एंड हाइड्रोजन बॉन्ड्स हो तो उसको हम क्या बोलते हैं, Organic chemistry। मीन्स यहाँ पे सिंपली डायरेक्टली कौन कौन से रिलेटेड हो, कार्बन्स और हाइड्रोजन आपस में क्या हो, डायरेक्टली बॉन्डेड हो, तो उसको क्या बोलते हैं, Organic chemistry में इसको स्टडी करते हैं। दूसरी बात कि यहाँ पे नहीं लिखा हुआ तो दूसरे इसको बोलते हैं डेरिवेट्स। ये इसका डेरिवेट से पहले मीन्स कार्बन से हाइड्रोजन इसको बोलते हैं, इसका old definition of organic chemistry, और मॉडर्न डेफिनेशन के डेरिवेट्स भी है। क्यों? क्योंकि यहाँ पे C H H H and H means methane, अगर मीथेन को हम क्लोरीन से साथ रिएक्ट करवाएं तो क्या बन रहा है, सी सी एल फोर। यहाँ पे तो हाइड्रोजन नहीं है, तो अगर यहाँ पे हाइड्रोजन नहीं है तो इसका मतलब ये क्या है, ऑर्गेनिक कंपाउंड्स नहीं है, मगर ये क्या है, ऑर्गेनिक कंपाउंड्स है। क्यों? क्योंकि इसका क्या है, डेरिवेट्स है। तो फर्दर इसका स्टडी करने के लिए आप यहाँ पे देखें कि previously, previously the terms organic, पहले जो ऑर्गेनिक टर्म्स था यूज्ड फॉर दो सब्सटेंस वो चार obtain from the animals and plants, उसके लिए यूज किया जाता जो कंपाउंड्स कहाँ से, एनिमल से या प्लांट्स सोर्स हो उसका, तो उसको हम क्या बोलते हैं, organic compounds. And could not be prepare in the laboratory, वो कंपाउंड्स जो लेबॉर्ट्री में प्रिपेयर नहीं किए जाते हों तो उसको हम क्या बोलते थे, organic compounds. It was thought that the vital force theory, vital force was required for the production. यहाँ पे क्या है, Vital force. Vital force का मीनिंग क्या है, उसको किस तरीके से समझते हैं, उसके तरफ चलते हैं, इसको साइड पे। अब यहाँ पे Vital force की बात आ गई तो Vital force किसे बोलते हैं, तो दरअसल यहाँ पे जो हमारे पास Vital force है इसका means organic compounds, organic compounds produce from living things.
और वाइटल का मीन्स क्या है? लाइफ, लाइफ फोर्स। तो मीन्स Organic कंपाउंड्स डिस्कवर किस तरीके से होते हैं? जिसमें क्या हो, Vital force हो। Vital force was required for the production of Organic compounds. उसके बाद this theory was rejected in nineteen century by the experiment observation of the number of scientist. बहुत सारे साइंटिस्ट ने इसके ऊपर एक्सपेरिमेंट किया और ऑब्जर्वेशन किया कि Vital force theory जो है, इसको Vital force theory भी बोलते हैं, या Vital force theory क्या बोलता है कि Organic कंपाउंड्स के लिए क्या लाजमी है, लाइफ लाजमी है, अदरवाइज ये प्रोड्यूस नहीं हो सकते। तो ये theory reject by nineteen century किसने रिजेक्ट किया? F.wholer ने, जर्मन यंग साइंटिस्ट जिसको F.wholer बोलते हैं। कब? 1829 में। 1829 में इस तर-, किस तरीके से रिजेक्ट किया? इसने पोटाशियम साइनाइड से, किससे? पोटाशियम साइनाइड से अमोनियम सल्फेट्स को साथ रिएक्ट करवाया तो potassium sulphate and ammonium cyanide बन गया था। उसके बाद अमोनियम साइनाइड्स बनने के बाद इसने क्या किया, वो रिएक्शंस फर्दर कंटिन्यू हुआ तो उसमें से क्या गया, यूरिया बन गया था। मीन्स यूरिया क्या है, Organic कंपाउंड से। तो इनऑर्गेनिक कंपाउंड में से क्या बन रहा है, Organic कंपाउंड्स बन रहा है। तो मीन्स ये क्या हो गया हमारे पास, तो Vital force theory जो था वो क्या है, रॉन्ग हो गया। किसने प्रूव किया? F.wholer ने। किस तरीके से, उस एक्सपेरिमेंट का भी जिक्र करते हैं, उसके रिएक्शंस के मैकेनिज्म का भी जिक्र करेंगे। तो यहाँ पे क्या है, a young scientist chemist F.wholer 828 prepared the urea in laboratory from the inorganic materials ammonium cyanide. Ammonium cyanide दरअसल यहाँ पे आप याद रखना एक बात, यहाँ पे क्या था, पोटाशियम साइनाइड। क्या था, पोटाशियम साइनाइड से इसको प्रिपेयर किया गया था। उसका रिएक्शंस का मैकेनिज्म भी हम लिखेंगे, potassium cyanides plus ammonium sulphate, ammonium sulphate के साथ रिएक्ट किया तो यहाँ पे क्या बना, potassium sulphate plus ammonium cyanide. यहाँ पे क्या बना, अमोनियम साइनाइड बन गया था। अब अमोनियम साइनाइड ने फर्दर रिएक्शंस होगा तो वहाँ से क्या बनेगा, urea, N H two carbon double bond oxygen, और यहाँ पे भी क्या बनता है, एन एच टू। तो ये क्या बना, यूरिया। यूरिया क्या है, Organic कंपाउंड से, और पोटाशियम साइनाइड्स क्या है, इनऑर्गेनिक कंपाउंड से, इनऑर्गेनिक कंपाउंड से Organic कंपाउंड बन गया, तो उसको क्या बोलते हैं, ये लेबोरेटरी के जरिए F.wholer ने एक्सपेरिमेंट किया था। It means that vital force theory is rejected completely. अब बात करते हैं इसके रिएक्शंस के मैकेनिज्म का। तो potassium cyanides react with ammonium sulphate, ammonium sulphate के साथ क्या बनेगा, potassium sulphate and ammonium cyanide. अब रिएक्शन अमोनियम साइनाइड के बात करते हैं इसके मैकेनिज्म के थ्रू, मीन्स रिएक्शंस किस तरीके से प्रोसीड होता है। जैसे यहाँ पे अमोनियम साइनाइड, क्या है यहाँ पे अमोनियम साइनाइड। अमोनियम साइनाइड को आइसो अमोनियम साइनाइड्स में चेंज हो जाता है, तो मीन्स ये क्या होता है, उसके आइसोमर्स होते हैं, जिसको हम टाटोमेरिज्म भी बोलते हैं। तो मीन्स ये बाइडेंटेट लिगेंड्स होते हैं, क्योंकि यहाँ पे कार्बन और नाइट्रोजन दोनों लिगेंड्स डोनेट करते हैं। इस बात को छोड़ दें, आपको समझ में नहीं आएगा। तो यहाँ पे देख लें अमोनियम साइनेट, अमोनियम साइनाइड किसके साथ, इसको सिंपली आप हीट कर लें। जैसे हमने इसको हीट किया तो यहाँ पे अमोनिया गैस फॉर्म में क्या हो जाएगा, रिलीज हो जाएगा, और प्लस यहाँ पे क्या हो जाएगा, hydrogen, nitrogen, carbon and oxygen. तो मीन्स यहाँ पे ये कंपाउंड्स बन गया, अमोनिया क्या हो गया, इसमें से रिलीज हो गया। अब यहाँ पे देखें कि यहाँ इसका सिंपली मैं बॉन्डिंग के हिसाब से लिखता हूँ, जैसे आपको बॉन्डिंग के स्ट्रक्चर के समझ में आ जाए। तो नाइट्रोजन के पास क्या होता है, थ्री हाइड्रोजन से, तो थ्री हाइड्रोजन हम लिखते हैं, और इसके पास क्या होता है, लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स होता है। प्लस यहाँ पे क्या होता है, हाइड्रोजन किसके साथ बॉन्डेड है, nitrogen, double bond with carbon और carbon double bond with oxygen, ठीक है। अब इसमें से नाइट्रोजन इलेक्ट्रोनेगेटिव है या ऑक्सीजन इलेक्ट्रोनेगेटिव है, यहाँ पे कार्बन्स के साथ जो अटैच है वो ऑक्सीजन इलेक्ट्रोनेगेटिव है, तो ये बॉन्ड इलेक्ट्रोनेगेटिव किसका ज़्यादा है, ऑक्सीजन का इलेक्ट्रोन ज़्यादा है। तो यहाँ पे क्या होगा कि ये नाइट्रोजन इसके ऊपर अपना इलेक्ट्रॉन्स पेयर शेयर करेगा, तो ये इलेक्ट्रॉन्स कहाँ जाएंगे, इस तरीके से। तो जैसे ही इलेक्ट्रॉन्स यहाँ पे आ गए तो ये इलेक्ट्रॉन्स बैक रोटेट होंगे, क्या हो गए, मीन्स यहाँ पे रिएक्शन का फर्स्ट स्टेप ये था, सेकंड स्टेप ये था, उसके बाद थर्ड स्टेप रिएक्शन का ये है। जैसे ये इलेक्ट्रॉन्स वापस आ गए तो कितने बॉन्ड्स बन रहे हैं, एक ये और दो ये, दो ये, पांच बॉन्ड्स बन रहे हैं, तो पांच बॉन्ड्स कार्बन में बन नहीं सकते। तो डायरेक्टली क्या होगा, ये बॉन्ड्स इस तरफ चले जाएगा। जैसे ही इस तरफ चला जाएगा तो ये क्या बन जाएगा, यहाँ पे ये जो नाइट्रोजन क्या है, नाइट्रोजन के साथ किससे बॉन्ड, कार्बन से का साथ बॉन्ड बनेगा, तो क्या बनेगा, नाइट्रोजन इस तरीके से, नाइट्रोजन के साथ थ्री, क्यों, क्योंकि नाइट्रोजन कितने बॉन्ड बन रहे हैं, चार बॉन्ड में, तो इसमें ऊपर क्या जाएगा, प्लस चार्ज आएगा। और यहाँ पे क्या है, कार्बन्स, और कार्बन किससे डायरेक्टली बॉन्डेड है, ऑक्सीजन से। और ऑक्सीजन के बाद यहाँ पे ये जो रिएक्शन है यहाँ पे क्या होगा, एन एच, इसके ऊपर क्या होगा, माइनस, क्यों, क्योंकि ये इलेक्ट्रॉन्स अपने तरफ खींच रहा है, तो इसके ऊपर नेगेटिव चार्ज आएगा, बॉन्ड जो बॉन्ड्स ने ब्रेक किया था। अब एन एच थ्री, तो मीन्स नाइट्रोजन क्या है, एसिडिक शो कर रहा है, जो भी एसिड हो वो क्या होता है, एक्टिव हाइड्रोजन डोनर होता है। तो मीन्स अमोनिया क्या करेगा, यहाँ पे अमोनियम आयन हाइड्रोजन इसको डोनेट करेगा। तो मीन्स इसमें ये जो नाइट्रोजन है, नाइट्रोजन के साथ तीन हाइड्रोजन बॉन्डेड है, इसको मैं सिंपली यहाँ पे इस तरीके से लिखूँ तो आप लोग को अच्छे तरीके से समझ में आ जाएगा। तो मीन्स ये हाइड्रोजन और एक ये हाइड्रोजन, यहाँ पे plus charge, carbon double bond oxygen, और यहाँ पे क्या है, एन एच माइनस में।
तो मीन्स एन एच माइनस में आ गया तो ये हाइड्रोजन, ये डायरेक्टली हाइड्रोजन किसको डोनेट करेगा, इसको डायरेक्टली हाइड्रोजन डोनेट करेगा। जैसे इसने हाइड्रोजन यहाँ पे डोनेट किया तो ये क्या बन जाएगा, रिएक्शन हमारा कंप्लीट हो जाएगा। एन एच टू ये बन गया, कार्बन डबल बॉन्ड ऑक्सीजन पहले से, और एन एच टू ये बन गया। तो ये हमारा क्या बना, यूरिया। मीन्स ये रिएक्शंस ऐसा स्टेप सिंपल नहीं है कि जैसे हमारे सिंटेक्स में लिखा हुआ है कि सिंपली क्या करें, अमोनियम साइनाइड और उसको हीट करें, प्रेजेंस ऑफ वाटर बॉयल करें, बॉयल करते ही क्या बन जाएगा, N H two carbon double bond oxygen, उसके बाद एन एच टू, ये बन गया यूरिया। इस तरीके से नहीं होता, ये रिएक्शन से पूरे मैकेनिज्म होते हैं। तो आपको I think ये समझ में आया होगा। फर्दर हम कंटिन्यू करते हैं आगे। तो यहाँ पे जिक्र किया हुआ है Vital force theory का। तो Vital force theory क्या बोल रहा था कि organic compounds could not be made without living cells. तो मीन्स लिविंग सेल्स के अलावा ये नहीं बन सकते। मगर उसके बाद हमने देखा कि F.wholer ने यूरिया बना के दिया था विदाउट एनी सेल। तो means nowadays many organic compounds are made from the inorganic materials. बहुत सारे इनऑर्गेनिक मटेरियल में से ऑर्गेनिक कंपाउंड्स बन रहे हैं। A vast number of the organic compounds previously isolated from the plants and animals sources have been synthesized. For example, rubber was isolated from the latex from the rubber plants. Rubber was isolated in the form of a latex from the rubber plants. Today, rubber is manufactured largely from the synthetic materials. Synthetic material से भी रबर बनाया जा सकता है। मीन्स ये क्या है, ऑर्गेनिक कंपाउंड्स इनऑर्गेनिक मटेरियल से बनाया गया। उसके बाद बात आ गई kekule. Kekule in 1865 proved that the valency of carbon is 4 in carbon compounds. इसने क्या बताया था, kekule ने 1865 में कार्बन की वैलेंसी बताई थी। कार्बन की वैलेंसी क्या है, 4 है। अब ये तो सिंपल इस तरीके से one S two two P क्या होता है, means one S two two S two और टू पी क्या होता है, टू होता है। तो मीन्स ये क्या होगा, इसके 6 इलेक्ट्रॉन्स हो गए। उसके बाद इसकी अगर इस तरीके से करें one S two two S one और उसके बाद two P x two P Y और टू पी जेड, इसका भी एक इलेक्ट्रॉन, इसका भी एक इलेक्ट्रॉन, इसमें 4 अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स हैं, तो मीन्स इसका वैलेंसी क्या बन जाएगा, 4 ही बन जाएगा। ये किसने बताया था, kekule ने बताया था। He also establish the chain structure of the carbons. इसने क्या बताया था, chain structure of the carbons compounds and ring structure of the carbons in benzene, a typical organic compounds. Vast number of organic compounds prepared over short period and unique nature such compounds necessities treatment made the study of the organic compounds separately from the necessary the study of organic compounds separately from compounds derived from the rest of the elements. बहुत सारे एलिमेंट्स से भी ऑर्गेनिक कंपाउंड्स बनाए जा सकते हैं, तो बहुत सारे नेसेसिटी उनको treatment made for the studies.
और उसके बाद यहाँ पे क्या है, a view the unique properties of carbon compound, these are the study separately from the inorganic materials. Inorganic material से Organic कंपाउंड्स के प्रॉपर्टीज से कार्बन कंपाउंड्स की प्रॉपर्टीज थोड़ा सा डिफरेंट है Organic में। क्यों? क्योंकि Organic में ये प्रॉपर्टी शो करता है जिसको बोलते हैं catenation प्रॉपर्टीज। कौन सा प्रॉपर्टीज? Catenation properties. और यहाँ पे बहुत सारे, जैसे हमारे पास सम ऑक्साइड्स ऑफ कार्बन्स, जैसे carbon monoxide, carbon dioxide and complex compounds which contains metals are extracted from this branch, although the earth crust contain only 0.72% carbons. Million of organic compounds are known because the ability of the carbon atoms to bond itself to the other carbon atoms forming a long chain, branch chain, ring, compounds which chain ring together. Means इसमें क्या है कि हमारे पास Organic कंपाउंड्स के और इनऑर्गेनिक कंपाउंड्स आपस में सेपरेट है। किस मेथड पे? यहाँ पे देखें जैसे लिखा हुआ है ऑक्साइड्स ऑफ कार्बन्स क्या होते हैं, इनऑर्गेनिक होते हैं। और यहाँ पे नहीं लिखा हुआ कार्बोनेट्स, बाइकार्बोनेट्स या कार्बोनेट्स जितने भी होते हैं वो भी क्या होते हैं, इनऑर्गेनिक कंपाउंड्स होते हैं। जैसे ही मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ कार्बन मोनोऑक्साइड, कार्बन डाइऑक्साइड्स और कार्बोनेट्स, जितने भी कार्बन्स वो क्या होंगे, इनऑर्गेनिक कंपाउंड्स होंगे, Organic कंपाउंड्स वो नहीं होंगे। और उसके बाद हमारे अर्थ क्रस्ट में 0.027% कार्बन से, उसमें से millions of organic compounds obtain किए जाते हैं, क्योंकि कार्बन्स की ये एबिलिटी है कि वो ring structure, chain structure, branch structure बना सकता है। और ये स्ट्रक्चर बनाने का इसका जो एबिलिटी है उसको क्या बोलते हैं, catenation, is called catenation. Catenation किसे बोलते हैं? Ability of elements bond itself with own atoms. इसकी यही एबिलिटी है कि अपने, अपने एलिमेंट्स को दूसरे एलिमेंट अपने खुद के साथ क्या करता है, बॉन्ड बनाता है, उसको क्या बोलते हैं, catenation. किस मेथड में, मैं यहाँ पे आप लोगों को एग्जांपल समझाने की कोशिश करूंगा। जैसे कार्बन है, कार्बन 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 कार्बन, इस तरीके से ये रिंग स्ट्रक्चर भी बना सकता है, चेन भी बना सकता है, ये तो ब्रांच भी हो गया। अगर इस तरीके से लिखें, यह क्या हो गया इसका, ये chain branch structure, ring structure होगा, ये क्या हो गया, ब्रांच स्ट्रक्चर और चेन स्ट्रक्चर। मीन्स इसके पास ये एबिलिटी है कि क्या बना इसमें, कि catenation प्रॉपर्टीज हो सकता है। उसके बाद कार्बन्स के साथ भी catenation प्रॉपर्टी है, मगर सिलिकॉन के पास भी catenation प्रॉपर्टीज है। किस तरीके से आप लोगों ने अगर मैट्रिक chemistry का देखा हो तो उसमें क्या होता है, एक प्रॉपर्टीज जिसमें मिथाइल सिलिकॉन, यहाँ पे सिलिकॉन मिथाइल और यहाँ पे भी मिथाइल, यहाँ पे ऑक्सीजन और यहाँ पे ऑक्सीजन और सिलिकॉन, यहाँ पे भी मिथाइल और इस साइड पे भी मिथाइल और इस साइड ऑक्सीजन। मीन्स ये सिंपली सिलिकॉन मिथाइल मिथाइल और ऑक्सीजन, तो ये क्या बनकर चेन स्ट्रक्चर बनता रहेगा। तो मीन्स ये किसके पास भी है, सिलिकॉन के पास भी है, मगर सिलिकॉन अपने आप से नहीं मगर दूसरे एलिमेंट से भी इस तरीके से बनकर, जैसे ऑक्सीजन से। और सिलिकॉन के पास भी एबिलिटी है catenation की, मगर कार्बन के कंपेयर टू कम है। तो यहाँ पे लिखा हुआ है It is insufficient या it is insignificance, but it is insignificant as compare to the catenation ability of the carbons. तो कल जो हमारा लेक्चर होगा वो क्या होगा, natural source of the organic compounds के बारे में, और natural source of organic compounds के बाद हम फर्दर कंटिन्यू करेंगे। अगर आपको आज हमारा ये लेक्चर अच्छा लगे तो हमें कमेंट करना, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना। Thank you, अल्लाह हाफिज़।